नमस्कार दोस्तों, इंडी अलायंस में किस दिन किस नेता का सिर फूट जाए ये कहना बहुत ही मुश्किल है। चुनाव में काफ़ी वक्त है, लेकिन अभी से ही बोली की गोली छूटने लगी है। चुनाव आते आते ये गोली गाली में भी बदलेगी, ये भी तय है। गठबंधन के नेताओं ने स्टार्ट तो ऐसे किया था जैसे देश की चिंता अकेले इन्हीं के कंधों पर है। जिन पार्टियों के एक भी सांसद पिछले लोकसभा चुनाव में नहीं जीते, उन्होंने सबसे ज़्यादा भारत को लेकर चिंता दिखाई। इस चिंता में सबसे दागदार नेताओं के कपड़ों पर निरमा वाली दूध सी सफ़ेदी भी दिखी, लेकिन नहीं दिख रही तो इस हर बार की तरह इस बार भी गठबंधन में एकता। सत्ता पाने के लिए गठबंधन बना लेना और उस गठबंधन में विभिन्न विचारों, विभिन्न तरह के अपराधी गठजोड़ वाली छवि के बीच एकता बना लेना इतना आसान नहीं है। यही कारण है कि हर दिन इंडी गठबंधन के नेता एक दूसरे के साथ जूतम पैजार कर रहे हैं। इनकी एकता देखिए, ये बात तो करते हैं एक साथ रहने की, लेकिन मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में चल रहे विधानसभा चुनाव में ये गठबंधन के दल एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। हाल ये है कि जनता के हितों की परवाह किए बिना ये दल सीट शेयरिंग के मामले पर आपस में तूतू मैमे भी कर रहे हैं। ताज़ा मामले में Rahul Gandhi ने कहा है कि सत्ता में आने के बाद कांग्रेस जातिगत जनगणना करवाएगी। यह एक्सरे जैसा होगा जिससे ओबीसी की सही संख्या पता चलेगी और फिर उसी अनुसार उनके कल्याण के लिए नीतियां बनाई जाएंगी।
caste census भाई और बहनों एक्सरे है। caste census से पूरा पता लग जाएगा हिंदुस्तान में कौन-कौन लोग हैं, महिलाएं कितनी हैं, ओबीसी कितने, दलित, आदिवासी, माइनॉरिटी, जनरल कितने हैं, पता लग जाएगा। एक्सरे के बाद काम किया जा सकता है। अगर हम ओबीसी को भागीदारी के देने की बात करते हैं तो बिना caste census ये किया ही नहीं जा सकता है।
Samajwadi Party के अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने इस पर कहा कि कांग्रेस जब सत्ता में थी तब एक्सरे क्यों नहीं करवाई। Rahul Gandhi पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि जब कांग्रेस सत्ता में थी तो यह समस्या उसी समय हल हो सकती थी।
देखिए, समय, जिस समय एक्सरे होना था वो एक्सरे का समय था। आज सिटी स्कैन है, एमआरआई मशीन है, बीमारी और बड़ी हो गई है। जो लड़ाई लड़नी चाहिए थी उस समय, अगर उस समय ही समाधान हो गया होता तो शायद समाज में इतनी बड़ी खाई नहीं होती कि पांच परसेंट में, पांच परसेंट लोगों पर साठ परसेंट वेल्थ भारत की उनके हाथ में चली गई। कोई कल्पना कर सकता है कि भारत इतना बड़ा देश, एक सौ चालीस करोड़ आबादी का देश, और पांच परसेंट लोगों पर पूरी की पूरी धन दौलत हो देश की। तो ये किसने किया? ये पुरानी सरकारें जो थीं उनकी गलत नीतियों के कारण थीं।
जब एक्सरे करना था तब एक्सरे किया नहीं तो बीमारी बढ़ गई। आज एमआरआई सीटी स्कैन की जरूरत है। मुझे उम्मीद है कि जब कभी भी समाजवादियों को मौका मिलेगा सबसे पहले जाति गणना कराई जाएगी।
कांग्रेस की जातीय गणना की मांग करना सबसे बड़ा चमत्कार है, क्योंकि यह वही पार्टी है जिसने आज़ादी के बाद जातीय गणना नहीं करवाई। Rahul Gandhi पर तंज कसते हुए Akhilesh Yadav कहते हैं कि जब मुलायम सिंह यादव, शरद यादव और लालू प्रसाद यादव ने लोकसभा में जातीय जनगणना की मांग उठाई थी, तब कांग्रेस ने इनकार कर दिया था। अब कांग्रेस जातीय गणना इसलिए कराना चाहती है क्योंकि कांग्रेस को पता है कि उनका पारंपरिक वोट बैंक उनके साथ नहीं है और पिछड़ा वर्ग, दलित और आदिवासियों को भी पता है कि कांग्रेस ने आज़ादी के बाद से ही उन्हें धोखा दिया है।
कांग्रेस वो पार्टी है जिसने आजादी के बाद जाति गणना नहीं कराई। लोकसभा में नेताजी शरद यादव जी, लालू प्रसाद यादव जी, तमाम दक्षिण भारत के दल जब मांग कर रहे थे जाति गणना की, तो कांग्रेस पार्टी ने जाति गणना नहीं कराई। आज क्यों जाति गणना कराना चाहते हैं? क्योंकि वो जानते हैं कि उनका ट्रेडिशनल वोट उनके पास नहीं है। वो पिछड़े दलित और आदिवासियों की तरफ देख रहे हैं। पिछड़े दलित आदिवासी भी जानते हैं कि आजादी के बाद धोखा उन्होंने दिया, इसलिए इस बार उनकी कहीं बात बनने वाली नहीं।
तो india गठबंधन कैसे चलेगा ऐसे में?
india के अंदर आगे देखा जाएगा।
हालाँकि मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस और सपा भिड़े हुए हैं, या कह सकते हैं कि अगर गठबंधन की सबसे बड़ी लड़ाई किन्हीं दो पार्टियों में है तो वो सपा और कांग्रेस की ही लड़ाई है। इन दोनों पार्टियों को लड़ाई के पीछे बताया जा रहा है कि सपा प्रत्याशी का वोट कांग्रेस को ट्रांसफर होने पर भी जीत नामुमकिन थी, इसलिए राजनीतिक पंडित मानते हैं कि कांग्रेस प्रेशर की पॉलिटिक्स कर रही है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में बीजेपी का सीधा मुकाबला कांग्रेस से है। सपा ने विधानसभा चुनाव के लिए प्रत्याशी मैदान में उतारे हैं। सपा कांग्रेस में खींचतान की दूसरी बड़ी वजह Akhilesh Yadav का बयान भी है। Akhilesh Yadav ने छतरपुर में कहा था कि सपा की क्षमताओं का आकलन करने की मंशा है। उत्तराखंड में सपा का प्रदर्शन दिख चुका है। ऐसे में Akhilesh Yadav भी मध्य प्रदेश के बहाने कांग्रेस पर दबाव की राजनीति कर रहे हैं। मतलब देखा जाए तो इंडी गठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, और ऐसा नहीं है कि इंडी गठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं चलने का दावा बस राहुल अखिलेश की बातों से ही किया जा रहा है, बल्कि पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव की ही बात कर लें तो चुनावी राज्यों में कांग्रेस के साथ सीटों को लेकर आखिरी वक्त तक कई दलों ने इंतजार किया, लेकिन कांग्रेस का ढुलमुल और अस्पष्ट रवैया देखकर आखिरकार वे दल चुनाव मैदान में कूद गए। सपा और कांग्रेस के बीच खींचतान शुरू होकर ये खींचतान वामदल और कांग्रेस के बीच बढ़ चली। हाल ये हुआ कि कांग्रेस, सीपीआई और सीपीएम के बीच सीट बंटवारे की बातचीत का राजस्थान, छत्तीसगढ़ और एमपी में कोई नतीजा नहीं निकला। परिणाम यह हुआ कि सीपीआई और सीपीएम अलग होकर चुनाव मैदान में उतर रहे हैं। संयोग से वामपंथी दलों का अकेले चुनाव लड़ने का फैसला इस महीने की शुरुआत में Samajwadi Party प्रमुख Akhilesh Yadav और कांग्रेस नेता कमलनाथ के बीच सीट बंटवारे को लेकर तीखी नोकझोंक के बाद आया है। इन दोनों दलों के बीच भी बात नहीं बन पाई थी। दूसरी तरफ यूपी कांग्रेस ने भी ऐलान कर दिया कि कांग्रेस प्रदेश की सभी 80 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। सीपीआई के डी राजा ने सबसे पुरानी पार्टी को इंडी गठबंधन में अपने कनिष्ठ सहयोगियों के प्रति समायोजन की भावना दिखाने की आवश्यकता पर जोर दिया। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि इस तरह के रुख से भविष्य की बातचीत प्रभावित हो सकती है। हालांकि मामला धीरे धीरे शांत हो गया। इस कड़वाहट के बीच सपा, आप और अब वाम दल इंडिया गठबंधन के साथ ही कांग्रेस के खिलाफ मैदान में होंगे। न केवल मध्य प्रदेश बल्कि छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी कई सीटों पर ऐसे मुकाबले होंगे जहां इंडिया गठबंधन के कई साथी मैदान में होंगे। दूसरी तरफ Samajwadi Party के बाद अब जेडीयू ने भी इस गठबंधन को झटका दे दिया है। जेडीयू ने मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। पहली लिस्ट में जेडीयू के पांच उम्मीदवारों का नाम है और ये तब है जब नीतीश कुमार ने पटना में विपक्षी एकजुटता मुहिम की शुरुआत की थी। तब आपको याद होगा कि कैसे विपक्ष में शामिल कई दलों के नेताओं की मेजबानी करते हुए नीतीश कुमार ने यह भरोसा दिलाया था कि अब बीजेपी के खिलाफ तमाम विपक्षी दल एकजुट होकर चुनाव लड़ेंगे और बीजेपी या एनडीए के उम्मीदवारों के सामने इंडिया गठबंधन की तरफ से केवल एक साझा उम्मीदवार दिया जाएगा। हाल ही में नीतीश ने जब कांग्रेस पर बड़ा हमला बोला था तो उन्होंने कहा था कि आजकल गठबंधन का कोई काम नहीं हो रहा है, कांग्रेस पार्टी इस पर ध्यान नहीं दे रही है, वो पांच राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनाव में व्यस्त है। नीतीश के इस बयान को लेकर भी तरह तरह के कयास लगाए जा रहे थे। इंडी गठबंधन को लेकर हाल ही में उमर अब्दुल्ला ने भी कहा था कि इंडी गठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं है, कुछ आंतरिक कलह चल रही है जो देखी जा सकती है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए था। इस तरह से देखा जाए तो बिहार से पंजाब तक गठबंधन दलों के बीच सियासी माहौल गर्म है। मुद्दे कई हैं। प्रधानमंत्री की उम्मीदवारी का मुद्दा है, सीट बंटवारे को लेकर भी मुद्दा है, नेताओं की गिरफ्तारी का मुद्दा है सो अलग, और सबसे बड़ा मुद्दा खुद इन दलों में रायशुमारी के अभाव का है। पंजाब में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी आपस में भिड़ चुकी हैं। पश्चिम बंगाल में टीएमसी पर कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी लगातार हमला कर रहे हैं सो अलग। महुआ मोइत्रा ने टेंशन तो बढ़ा ही दी है। कांग्रेस और डीएमके दक्षिण भारत में एक दूसरे के साथ रस्साकसी कर रहे हैं सो अलग। केरल में कांग्रेस लेफ्ट पार्टियों के बीच विवाद है सो अलग। दिल्ली में आप और कांग्रेस के बीच तुत्तू मैमे हो रही है। मध्य प्रदेश में कांग्रेस और सपा के बीच बिल्लियों वाली लड़ाई से सब वाकिफ हैं। इस तरह से देखा जाए तो गठबंधन जिन उद्देश्यों को पूरा करने के लिए बना था वे कहीं से भी पूरा होते नहीं दिख रहा है, बल्कि उन उद्देश्यों के 10 परसेंट पर भी गठबंधन अभी तक से काम नहीं कर पाया है। अभी तक के लिए बस इतना ही। बने रहिए cliQ India के साथ और मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया।